च्छत मईया की गार्था गाउं सुन और भक्तो ज्यान लगाई सिरी केष्न द्वार का में आए उनकी पटरानी रुक मड़ी थी रती विजन को देख लजाए सो रहो संगार बती सो अभरन करके बैठी महल में जाए पान में पुंडल नाक में नथनी अंगुलिया मूठी रही दिखाए पाउप जनिया मात टिकुलिया हाथ में चगना रही खनकाई पाली आँख में काला का जल पाली आँख में काला का जली आँख की सो भार रहा पढ़ाई सडम पुट माते में बिराजे चमक से जिसके दूर लजाए मन मोहकता चेडा एंसा जो देखे देखत रह जाए किष्ण की आत लगाए बड़की तब तक सांब गया है आए जांब पती का वेटा लगता तूसरी पटरानी जो कहाए महल की ओर कया रुक मड़के देख के रूप कया मुर्चाई सजधज के सिंगार किया है सजधज के सिंगार किया है सांब देख के गया लुभाई लगाब चार बबन मैं करने कास मेरी पत्नी बन जाए कितना भाग साली में होता मूरख को गया पाप समाज जो है इसकी माता लगती उसी के बारे में सोचा हाई क्यों न मिली मुझे पत्नी एसी मूरख मन ही मन पच्चता है मेरे पिता जी सिरी किष्ण को क्यों मिल गई समझ नहीं आए सांबी मन में सोच रहा है सांबी मन में सोच रहा है नजर पड़ी रुक्मण की जाज अपलक रहा देख माता को लच्चनी का जो रूप कहाई उसके भाव को समझ गई है अंदर या मी जो कहला एक रोध तो कर बोली माता पाप गया तेरे मन में समाई तेरी भाव ना समझ गई हूँ रूप देख के गया लभाई में हूँ तुम्हारी माता लगती सोच रहा लूब्या ही रचाई अरे धुष्ट तुम्हामूर्क है अरे दुष्ट तुम्हामूर्क है मूर्क ताहद से बाहर जाए पैदा हुआ है तुझ तन से उसी से सोचे व्याहि रचाई वासन में तू लिब देख पापी तेरे पिता को दूंगी पताई आने दो मेरे पिताम जी को कैसे ए सब सोचाई आते ही में सारी बातें पती यहों को दूंगी पताई नीची अभागे पापी तुझको देती हूँ मैं डंड दिलाए बाते सुनके सौंब डर गया बाते सुनके सौंब डर गया तभी सिरिकेश्ट में गये है आई रुखमारी सारी बातें बताई अपने पती को दिया बताई बातों को जैसे ही सने है सिरी केश्ट जी क्रोध में जहरा गाला पढ़ गया उनका सारा बदन गया थर राए क्रोध में होके श्राप दे दिये आरे पापी तुझे कुष्ट हो जाए जैसे ही सिरी हर श्राप दिये हैं भाई के मारे गया भाबिराए उसके बदन में कुष्ट हो गया उसके बदन में कुष्ट हो गया श्राप निया सर दिया दिख लाए ठीप मवाद लगा है चूने चेहरा उसका काला दिखाए मन मतोस मत्रा पहुचाए कहु घाट पर बेटा जा लगाए प्रवु का भजन वो करने अधिक दिना है दिया पिता एक दिन वहाँ पे बेचरण करते नभ मंडल से नारद आई नाराय नाराय अन कहिते हात में बीडा रहे बजा ब्रम्हाजी का बेटा लगते जिनका वातिन रत्य हुपार साम्बे ने पिर्णा में किया है देख दुर्दसा गए घबिराय सारा समचार है पूछे एसा कैसे हो गया हाई साम्बे ने तब सारी बाते नारद जी से दिया बताई नारद जी को दया आ गई साम्ब को फिर बे रह समझार माता के प्रति पुत्र की एसी सोच न सोभा देती हाई क्यों तू किया है एसी कल की क्यों तू किया है एसी गलती साम्ब को नारद रहे बताई गलती पर पच्टाया साम्ब है हात जोड बोला सिर नाय है प्रभु जी मैंने की है गलती जल्दी खोजिय कोई उपाई गलती का पच्टाबा मुझे को पता रहा हूँ एक उपाई ध्यान से साम्ब बात को सुनिये जो पहता हूँ पर ये जाए सायद तुमें सस्त हो जाओ अभी बचा है एक उपाई छटी मैया का प्रति करो तुम छटी मैया का प्रति करो तुम साम्ब को है नारत समझाण सूर्ज देव का पूजा करन्या तुमको विदि देता हूँ बता ध्यान से सारी बात सुनो तुम कार्दिक माहरा है या इसमें सूर्ज की पूजा होता छटी मैया को भी पूजा जा छटी मैया संद सूर्ज की पूजा साम्ब करो तुम ध्यान लगाए सूर्ज और मैया के प्रभाव से सायद को श्ट ठीक हो जाए बड़ा महत्वे छट के ब्रत का बड़ा महत्वे छट के ब्रत का साम्ब को रहे नरत समझाए छटी मैया है बड़ी दयालू भगतों पर दया करती आए छटी मैया के संद सूर्ज भी भगतों पर होते है सहा जिन पर दोनों खुस हो जाते है उसका देते कश्च मिटाए विधी मिधान से ब्रत को करो तुम सायद रोग दूर हो जाए इसके बाद मैं एक दूसरा तुमको फिर हूँ बताता उपाए जाता हूँ मैं बेध बुलाने जाता हूँ मैं बेध बुलाने ब्रमण को लेता हूँ खुलाई साक दीप पर जो रहते हैं सकल दिपी है जो कहलाई रोगों पाई लाजे करते मलहम पट्टी दूग कराई कुछ समय तक करो पटिछा उनको भी लाता हूँ बुलाई साक दीप तब गई है नारद सकल दिपी को लाए बुलाई सांब की दुर दसा देखके मलहम पट्टी दिये करवाई दबादुआ दोन सुरू हुआ है विधी मिधान उस्तर पूजन कराई आ गया है कार्ट की सश्ची सांबे ने आसन दिया लगा छट के ब्रत को सुरू किया है छटी मईया का ध्यान लगा तनमन धन से ब्रत किया वो सुर्ज को अरद किया है जा जैसे ही कच दिन बिता है उसको लाभ हुआ है दिकाय दिन पर दिन स्वस्त होने लगा है छटी मईया तब हुई साय धूमे धाम से छटी मईया की रूमे धाम से छटी मईया की पापी पूजा किया है जाए साथ साथ ही सूर्ज देव को मन ही मन में भजता जाए सुन्दर और स्वस्त हो गया वो मान दिया है रोग मिटा सिरी किष्ण को पता चला तो मधरा के गवगाट पे आए साक दीप के सकल्द पीजो वहीं प्रब्रामड गए भिटा जिन हुँने इलाज किया है उनको स्राप दिये है जाए ब्रामडो तुम स्राप हुदेता हे ब्रामडो तुम स्राप हुदेता पूजा पाठ सब नष्ट हुजा परजित कर दिये सब की पूजा सिरी केशन गए क्रोध में आए मेरे फ्राप को विफल किये हो इसका फल पाओंगे हाँ साम्बेन की अब्रामड की बिजाई सकल्द पीन जिभवन को जाँ जैसे ही कुछ दूर बढ़े हैं रापन या सरदिया दिखिलाए सब काजवास्त लगा है बिगड़ने केशन का पेर पकड़ लिये जाए सिरी केशन को दया आगई सिरी केशन को दया आगई मजदूरों पोलिय पुलवाई सारी कारी गर को हे भेजे यत्रे पत्रे उन्हे दिया बसाए रहने के लिए घर बनवाए दयाल भगवन दया दिखा जो रोगी का इलाज करेगा ओ न कभी पूजा करवाई पूजा पाठ के योगी न होगा बात को सुन लो ध्यान लगाई जो नहीं करे किसी की चिकिस्सा वही प्राम भड़ पूजा करवाई प्राप को बाप से किष्ण ले लिए प्राप को बाप से किष्ण ले लिए ब्राम्हण लोग पर गया दिखाए जम्बू दीप पर ले जा करके त्राम्हणों को है दिये बसाए साम्ब स्वास्त हो गया है देखो पिता को देख किरह मसकाई जरण पकड़ के माफी मांगा माफी मांगत भी सर्माई सीरी केष्ण ने माफी कर दिया पुनह दौर का पूरील जाए भवन में गया रुक मडी मांके चर्णों पे दियसीस जुपाई माता जी मुझे माफी कीजिए माता जी मुझे माफ कीजिए रोने लगाओ था भी गिया मनता मैं मामाप की गलती पच्चे को सीने से लिया लगाओ साम्बे के जैसे सब को मैया रोग से देती मुझे करा जो भी छट का ब्रत है करता उसको कभी न रोग सताओ साम्बे खुस हुआ सभी को पाकर छटी माईया ने दिया मिलाए माप कीजिए सब उत की गलती खुसे हुआ पारवारे को पाई छट की महिमा अपरम छट की महिमा अपरम पारे भग दो सुन लो ध्यान लगाओ सत्योग में भी एक थे राजा जिनका नाम सरयाति कहाई एक हजार थी जिनकी पतनी उनको पुत्र नहीं हो पाई पन्सक नाम पर एक थी कन्या तूसरी उनको हो नहीं पाई दिन दूना और रात चोगिना कन्या से आनी हो खत जाए सभी प्रेम उससे करते थे चंदक जैसे चहरा दिखाए कमलक जैसे आँख ते उसके कमलक जैसे आँख ते उसके रती भी जिसको देख लजोड धीरे धीरे वुई सयानी चंचल पता समान की हाय प्राणाऊ से प्रिय पता को लगती अती सुंदर है रही दिखा धर्ति के उसके जैसा नंसुंदर कोई न दूजा रूप दिखा रूप योबन की तुलन नहीं जिसकी सुन्दर्ता कही न जा उसकी सुन्दर्ता के चलते ही नाम सुकन्या गया रखा एक समय सरयाती रजा मंत्री सेना को बुलवाए योधाओं को भी लिये बुलाए संग परोहित को भी ले कर राज गये जंगल में आए सिकार खेलिन जाने के ले है खना भोर जंगल दिखिला एसिकार खेलित दस दिन भीते मोज मस्ती में दिन पिताए रात में बेपस्णियों को ले कर करते कीडा जंगल में जाए जंगल में लग मंगल करने जंगल में लग नंगल करने खुशी क्यून की सीमाना सक्ञा पोले जंग सुकन्या फूल तोड़ने जंगल जा जहां पर चैमन बुनी रहते थे वही पर पहुच गई है आई लगा के बेठे मुनी समाधी धोका सुकन्या गई है काद मक देह में लगे जियोन के मिटी कदीज में आँख दिखा जमक रहे जुगनू के भाती देख सुकन्या रही मुसका जंचलना बस आँखे भोड़ी जुगनू समझ सुईदिया धसार मुनी की दोनों हांके पोटे गई खून की धारा बहती जाए हाथों में लिए पूल की डारी गई सुकन्या घर में समाज ऐसे ही मुनी की आँखे पोड़ी असमय गई प्पत्ती आए राजा प्रजा पिमारे हो गई हाँ हाँ कार मचा है हाँ बंद हुई सब की लगुजंका पेट का दारा दिभी बढ़ता जा तीन दिना तिन रात है भीते तीन दिना तिन रात है भीते राजा परोहित लिए पुल्वान सारे लोग बिमार पड़े क्या कारण है दो बतला देपे द्रश्टिस ने देखे परोहित राजा जी तो रह समझा भार्गो बंत में ये कि दिसी है चाई बन है जिनका नाम कहाई शुरू कर दिये गोरित पिस्या पीमक मास रहे है का हटी कढ़ाचा से से रह गया उस महमिटी का ये लपटा उनकी आँक सखन्या पोड़ी उनकी आँक सखन्या पोड़ी खून की धारा बहती जाए नहीं जान पाई है लड़की दी अज्यानी सुई धसा उसकी भी कोई गलती नहीं है नहीं समझ पाई हो हाँ अनजाने में कर देटी है है निदान का एको पाई मुनी जी कपल सन्य कीजिए लता सीगर जंगल में जा जंगल में है उनका असिरम परमनों हर कुटी दिखाय कष्ट से प्रोध में जय बढ़ मुनी है कष्ट से प्रोध में जय मन मुनी है खून की धारा बहती जाए रुकने काहे नाम न लेती नेत्रहीन गए खोध में आए इसी लिए बीमार पड़े सभी दिया परोहितने बतला देर न कीजिये राजाजी नहीं तो बड़ा अनर्थ हो जाए किसी तरह से उन्हें मनाए अभी आप या स्रम को जाए जैसे जैसे खून बहेगा पैसे कष्ट भी बढ़ता जाए राजाने कस लिया सवारी राजा ने कस लिया सवारी अथ सुन्दर घोडा दिखिला आस्रम को जल दिये राजा लिये सुपन्या को बैठाए मुनी के आस्रम को जा पहुचे खून देख के उठे चिहाए खून का ठका जमा पड़ा है चार सरप ही लाले दिखाए दोनों आख मुनी के फूटे दर के मारे गए खर राए कैसे पास मुनी के जाए राजा को कुछ समझ न आए हिम्मत जुटा के राजा पहुचे हिम्मत जुटा के राजा मुचे चाइबन मुनी के पास में आए पकड लिये है पेर मुनी का चरणों में दिय सीस जुखाए चाइबन मुनी से राजा बोले मेरी चुक चमा हो जाए कन्या ने अपराध किया है आँख पोड़ दी आप किया है आँखों को जुगनू समझा था उसमें सुई दिया है धजाए समझ न पाई आप को मुनी बर उस चन चलता गई समाए अन जाने में चूक हो गई अपराध चमा हो जाए अपनी कन्या तु कन्या को हाथ अभी देता हूँ थमान इस दिने आप किसे बटरेगी कश्ट याप का सहा न जाए चाइबन दिसी तब खुस हो गए है राजा से बोले मुस्तकाई ध्यान लगा के सुन सरयाती देता हूँ मैं कश्ट मिटाए मुनी ने कश्ट को दूरे किया है खुस हुए सुकन्या को पाई सुकन्या को पासे बुला कर मुनी के हाथ में दिये खमान जान कर दिये सुकन्या का मुनी खुस हुए कन्या पाई क्रोध सांत हुआ है मुनी वरिका रापिली ये वापस लोटाई सारे पिमारे सथ हो गए है राजा से ना सहत पठाई अपने देश में पहुचे राजा सारयाती ने जिमहल समाई लगी सुकन्या जेवा करने मुनी वारती का ध्याने लगाई कार्टिक मासे क सश्टित थी को कार्टिक मासे क सश्टित थी को लाने पूल सुकन्या जाए एक तलाबिक पास गई है नाग कन्या को देखा जाए कसवजी के यग मंडप में देख डूस को गई समान नाग कन्या की सुर्च की पूजा देखने लगी सुकन्या जाए नाग कन्या से लगी पूछने क्या करती हो दो बतलाई किस कारण से आई यहाँ पे सारी बात दो मुझे सुना छट ब्रत का पूजन करती हो रही नाग कन्या समझाए करते हैं जो सुर्च की पूजा उनके मनोरत फूर्ण हो जाए नाग कन्या ने सुकन्या को दिया है सारी विधिवता सुकन्या की महापर्व को पूनी के बंद्र ने स्रिक खुलिया राज चिपाए के और हिस में सुना और संको ध्यान लगाए पट्रा सेर में एक सेट था मही पाल है नाम कहाए धर्म कर्म देवतों का बिरोधी धर्म कर्म देवतों का बिरोधी पूजा पाठे ना उसको भार छट के घाट को किया है गंदा मले मूत्र त्यागा है जाए छटी मैया ने आखें पोड़ी कष्ट में जीवन रहा पिता एक दिन कष्ट से हूप गया है चान तेन गंगा में जाए नारद जीरस्ते में मिल गए पारी बात दिया समझा रोकर सेट लगा बकलाने नारद तब उसको समझाए आत्म हत्या महपाप है आत्म हत्या महपाप है छट को लोका मुद्रती उठाए पार्तिक माहेन पूझा करना सारे कश्ट दूर हो जाए सेट न छट के ब्रत को किया है माने कश्ट को दिया मिटा अभी कहानी और रहवा की सुनोर भगतो ध्याने लगा इस ब्रत को जो पुर्स भी करते कई कहानी सामने आ जुआ खेल रह थे इरुष्टिर सब पुछ दाओ पे दिये लगा हार एक जंगल में जा निकले संकट काल गया नियराय भी सार कश्ट से गुजर रहे थे दिये परोहित जीवत लाए माता छटी का करो तुम ब्रत सारे कश्ट दूर हो जाए द्रोपति के संग ब्रते किये हैं सूर्ज देव ताखोस हो जाँ तामबे का एक बरतन दे दिये जो भोजन चाह प्रप्त हो जाए सूर्ज देव बरतन दिये हैं कोई सब पती कई है आए और भी समेरा जेवां की आओर भी समेरा जेवां की सुनोर भगतो ध्यान लगाए जेव के चटकी महिमाबादी जिसका वर्णन कीया न जाए वुगल काल का एक था राज आओरंग जेव नाम कहाए मंदिर तोड़े जगह जगह का देवनगर को पहुचा जाए वह बैदे का सूरी का मंदिर आति सुन्दर जो रहा दिखाए सोने का जिसमे कलस चमकता देख के राजा गय चक्राए चला है जब मंदिर तुड़बाने चला है जब मंदिर तुड़बाने देव के लोग उसे समझाए इसे तोड़ना महापाप है सुनके राजा रह मुसकाए अभी तोड़ देता हूँ इसको लोगोंने रोका है जाए एक सर्त है सभी सुन लो कभी दियावा है सर्त बता रात भर का समय हुदेता बात को सुन लो ध्यान लगा तेरे सूर्द देव का ताकति अभी मैं लेता हूँ अजमाए अगर हो इन में जराभी सकती अगर हो इन में जराभी सकती पुरभ कदार पजिम हो जाए नहीं तो तोड़ूंगा मंदिर को सूर्ज देव को लोग मनाए मंदिर की रक्षा कीजिए प्रभु जी सारे लोग रहे गोहरा नहीं तो तोड़ेगा यह पापी अपनी सकती दीजे दिखाए सूर्ज देव ने दिखा दी सकती उरभ कदार पजिम हो आए सोकर राजा उठा सवेरे तेखिक मंदिर कया चिहाँ सकती देखिके सूर्ज देव क्या सकती देखिके सूर्ज देव क्या चरणों में गिर पड़ा है जान पिल तोड़ ही मंदिर लवटा त्वार आज भी देखा जाए सते उरंगाबाद के दच्छन नाम जिसका देव कहाए पड़ता है बिहार राज में लोग जहां छट करने जाए जो भी यहां पूजन करता है उसके मनोरत पून हो जाए क्याते करते पूजन छटका देती हूँ मैं भी भी बताए कार्थिक सुक्ल पक्त चौंधी थी मैं कार्थिक सुक्ल पक्त चौंधी थी मैं सुबह सवेरे ही जग जान नित क्रिया कर सूर्ज को जल दे पुन है प्रिनाम करे सिरनाय से इस्त जनां को उसी स जुगाये भोजन साथ विप सुद्ध बनाय पुन रूप से हो सा कहारी प्रती उसी भोजन को पा रोटी रातरी में खाते हैं आसनले भूमी पे लगा पलंग चार पाई पे न सोबे सुबह पंच मी जाए गया जिसको छोटा छट के जिसको छोटा छट केहते हैं सुबह को मेरे ही जग जाए करिशनान सूर्ज को जल दे सारे दिन भूखे रह जाए कभी किसी से जूट न बोले रज सबला से नहीं छुआ छटी माईया का सुमरन करके सूर्ज देवि का ध्यान लगा फिर दूसरे दिन बढ़ की छट को सुबह कवेरे ही जग जाए आमे के दातुन से मोह धोए नहा के सूर्ज को जल दे चड़ा नदी के नारे साम तुजा घर नदी के नारे साम को जाकर घट में पूजान करके आए फल फूल से अर्ध दे सूर्ज को पच्चे में दो परक्रमा लगा पुनह लोट के धर को आबे घर आंगन ले सभी सजाए चोंका पूर मंडप को बनाबे ये कि कलस दिय धकनी मगा फल पकवान सभी को लेके अपना दवरा खुब सजाए खुशी खुशी ले घाट को जाते पूर्ज देवी चटी मईया मना चटी मईया के गीत को गाबे चटी मईया के गीत को गाबे लोग उनको बेठा के हिस्तिना जवरा में सब फल को सजा करे तूधे और फल फूल जुटाए नारियल भी दवरा में लेकर सूर्ज देवी को अर्ध चटाए परिक्रमा कर सूर्ज देवी का सभी बड़ों को सीस जुखाए ब्रहमण देवक भोजन करादे फिर पारन करने को जाए अर्ध धर्म की प्राप्ति होगी अर्ध धर्म की प्राप्ति होगी तिर धर्म भी धन्वान ओजाद इस दिन घाट की होती सपाई गंगा घाट को लोग सजाँ सागर कट भी सद धद जाता ताल कलाईया ज्वर्ग दिखा जगमग जगमग जोती जलती सूर्ज देव को सभी मना चारो तर पोचट की पूजा मैया की जैकार सुना बेद पुराण स संजय ओहित कथा लखे हैं ध्यान लगाए संजो बघेली ने गाकर गाथा संजो बघेली ने गाकर गाथा छटी मैया का दिया सुनाए संजो हाँ को सीसे जुका